एक घने और जीवंत जंगल में एक Finley नामक लोमड़ी रहती थी। लोमड़ी अपनी उच्च बुद्धिमत्ता और चालाकी के लिए जंगल में प्रसिद्ध थी। वह हर जानवर को हराकर उसके दिमाग की तेजी से बाहर आती थी। लेकिन उसे एक चुनौती भी थी। लोमड़ी को वह तोतों की भाषा समझ नहीं आती थी जिन्होंने जंगल के वृक्षों को अपनी चीखों से भरा हुआ था। यह भाषा की बाधा लोमड़ी को जंगल में सफलता के लिए रोक नहीं सकती थी। उसका तेज दिमाग और अवलोकन क्षमता उसे सभी मुश्किलों से निकलने में मदद करता था। लेकिन उसकी तोतों की भाषा समझ न पाने की वजह से वह कभी कभी महत्वपूर्ण बातचीतों से बाहर रह जाती थी। लोमड़ी को तोतों की भाषा के अनुभव से बहुत गुस्सा आता था, लेकिन उसने कभी हार नहीं मानी। एक दिन, जंगल में बहुत सुंदर और चमकीले फलों की खोज की जा रही थी। लेकिन लोमड़ी ने देखा कि वह फलों की खोज में अकेली नहीं थी। जब तक वह जंगली सुंदरता की खोज करती थी, तोते लोमड़ी को उस दिशा में संकेत कर रहे थे जहां अद्भुत फल थे। लोमड़ी ने समझा कि अगर वह तोतों की चालाकी से फल के लिए दौड़ी तो वह शायद वहां पहुंचकर फल खा सकेगी। तोतों की चालाकी ने उसे धोखा देने का प्रयास किया और तोते उसके पीछे हुए। लेकिन लोमड़ी ने अपनी होशियारी से फल खाने का मौका पकड़ा और तोतों की चालाकी को पहले ही पहचान लिया। लोमड़ी ने तोतों की चालाकी से मुकाबला किया और फल को खाकर सभी को धोखा देने से बचा लिया। तोतों को उसकी होशियारी पर गर्व था और वे उसकी चालाकी को सराहते थे। इस घटना ने लोमड़ी की समझदारी और चालाकी को और भी मजबूत किया। वह होनहारी से अपने जंगली जीवन को बिताती रही, तोतों की भाषा को समझने में कमजोरी का सामना करते हुए भी। लोमड़ी की चालाकी और बुद्धिमत्ता ने उसे जंगल में उत्तमता की ऊंचाइयों पर खड़ा कर दिया और वह दूसरे जंगली जानवरों की आदर्श बन गई।